दोस्तों welcome back to Wings ek Udaan. There is a good news, Staff Selection Commission जिसे शॉर्ट में SSC बोला जाता है, जो कि सेंट्रल लेवल एक रिक्रूटमेंट एजेंसी है और डिफरेंट एग्जामिनेशंस भी ये कंडक्ट करवाती है टाइम टू टाइम। सुना होगा आपने कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल जो कि SSC का C H S L based exam है, क्लास ट्वेल्थ बेस्ड एग्जाम रहता है जिसमें L D C, lower divisional clerks वगैरह की जॉब्स रहती हैं पोस्ट ऑफिस में। फिर उसके साथ SSC combined graduate level C G L वो भी कंडक्ट करवाता है जिसकी काफ़ी हाइप भी होती है। इनकम टैक्स ऑफिसर्स होते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स में काफ़ी वैकेंसीज होती हैं और भी काफ़ी वैकेंसीज हैं इसमें। SSC एक एम टी एस एग्जाम भी करवाता है जो कि मल्टीटास्किंग सिस्टम है, मल्टीटास्किंग वैकेंसीज होती है उसमें और वो टेंथ बेसिस पे है। साथ में आपको बता दूं यहीं पर SSC एक एग्जाम और कंडक्ट करवाता है जो कि लगभग हर एक साल होता है, ग्राउंड ड्यूटी GD. शॉर्ट में बोला जाता है GD फुल फॉर्म है इसकी ग्राउंड ड्यूटी। ये जॉब्स जो है ये Defence Jobs होती है और शायद इसके बारे में कुछ स्टूडेंट्स को मालूम होगा, कुछ को नहीं भी मालूम होगा। ये वीडियो लास्ट तक देखिएगा, आपको सारा क्लैरिटी मिल जाएगी इस नोटिफिकेशन के ज़रिए। साथ ही दोस्तों मैं आपको ये भी बता दूं कि इस समय जो जेकेपी की सब इंस्पेक्टर की वैकेंसीज की रिक्रूटमेंट आने वाली है उसका एक कोर्स wings ek udaan की ऐप पे चल रहा है और काफ़ी स्टूडेंट्स उसमें ज्वाइन ऑलरेडी हो चुकी है। जिन्हें अभी तक नहीं आइडिया है उस चीज़ का तो मैं उनको एक बार बता देता हूँ। सो जस्ट सेकेंड। हाँ दोस्तों, अगर आप इसमें जाएंगे, ऐप ओपन करेंगे wings ek udaan, तो आपको इस तरह से कुछ शो होगा। और ये जो कोर्स है आ, ये है जेकेपी सब इंस्पेक्टर का कोर्स। और इसी के साथ अगर आप देखो JK history by Yashodhara ma'am, ये अलग से कोर्स जिसको इंडिविजुअल कोर्स लेना है आ, वो भी ले सकता है, उनके लिए लॉन्च किया गया है। और एक course JKSSB junior assistant का, ये भी बड़े अच्छे से चल रहा है और काफ़ी स्टूडेंट्स इसमें ऑलरेडी जो है आ, वो ज्वाइन कर चुके हैं। और इसके अलावा मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि दोस्तों Dhurina एप्लीकेशन अगर आप डाउनलोड करोगे तो finance account assistant sub inspector का एक कोर्स चल रहा है, पटवारी का, and JKPSC assistant registrar का जो कोर्स है और वो भी वहाँ पर रन हो रहा है, आ, वो भी अगर आप चाहें तो आप देख सकते हैं। अब आते हैं जिसके बारे में मैं आपको बता रहा था, wait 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 just a second, ये आ गया। तो पूरी नोटिफिकेशन को आप समझते हैं, देखते हैं नोटिफिकेशन कहाँ आउट हुई है। ऑफिशियल वेबसाइट SSC की, उस पर जाइए, आपको ये नोटिफिकेशन जो है वहाँ पर भी मिल जाएगी अगर आप देखोगे। और मैं टेलीग्राम चैनल पे भी अपने डाल देंगे, आप डाउनलोड कर लीजिएगा wings ek udaan एप्लीकेशन, वहाँ भी मिल जाएगी आपको। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल या ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ भी आप ज्वाइन हो जाओ, वहाँ मिल जाएगी। बट मैं हमेशा बोलता हूँ कि you should go to the official website, ताकि आपको पता चले टाइम टू टाइम वेबसाइट को देखना होता है और जो ऑर्गेनाइजेशन है वो time to time notifications upload करती है, वो आपको खुद देखना है। हालांकि आजकल इतने YouTube चैनल्स बन चुके हैं कि आप तक वो नोटिफिकेशन पहुंचेगी, बट खुद भी ट्राई करना होता है। दोस्तों इसी के साथ आ, आप यूट्यूब पे जरूर सर्च कर लीजिएगा, Pankil Kapoor एक YouTube Channel आपको शो होगा जहां पर मैथ्स एंड रीजनिंग के रिगार्डिंग कुछ वीडियोस आपको जरूर मिलेंगी। SSC GD के रिगार्डिंग भी जरूर मैं उसमें प्रीवियस पेपर्स डालूंगा, हो सकेगा तो मैं आपकी जरूर हेल्प भी करूंगा इसमें मैथ्स एंड रीजनिंग में। चले अब आते हैं, ये रिक्रूटमेंट जो है ये मेनली कांस्टेबल्स के लिए होती है।
कहाँ कहाँ पे C A P F central armed police force full form है, N I A national intelligence agency S S F में होता है। उसके बाद राइफलमैन रहता है, राइफलमैन कहाँ, असम राइफल्स में। तो ये पूरी नोटिफिकेशन है, ये सभी ऑर्गेनाइजेशंस के लिए SSC ही एग्जाम कंडक्ट करवाता है और ये सिंगल एग्जाम होता है। अगर पूछा जाए कि आप फॉर्म जो है वो कब से फिल कर सकते हो, तो उसके लिए भी आप देख लीजिए dates for submission of online applications आज से शुरू हो चुके हैं। Till thirty first of August you can fill this form. It means near around one point five months, डेढ़ महीना आपको मिला है फॉर्म फिल करने के लिए। और अगर इसके नीचे आप आ जाओगे, schedule of computer based examination, पहली बात ये सीबीटी एग्जाम होगा, सीबीटी एग्जाम हो गया, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम है, कोई आपको क्वेश्चन पेपर नहीं मिलेगा। पहले ये कंप्यूटर बेस्ड नहीं होता था, बट अब होता है, बट उसकी डेट नहीं आई है, टू बी इन्फॉर्म्ड लेटर। आप ये भी देख लो, एग्जामिनेशन के लिए बोला है टू बी इन्फॉर्म्ड लेटर। अब इसके नीचे चलते हैं, देखते हैं और क्या क्या बताया है इन्होंने। पे स्केल लेवल थ्री है, इक्कीस हज़ार सात सौ से sixty nine thousand one hundred. Vacancies कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशन में आउट हुई है वो भी आप देख लीजिए। B S F border security force, central industrial security force I think, C I S F, फिर C R P F central reserve police force, S S B में सर्व शिक्षा बल है शायद, I T B P Indo Tibetan border police, N I A national intelligence agency, इन सब में ये वैकेंसीज आउट हुई है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो अगर हम बात करें यू आर ओपन कैटेगरी की तो लगभग पचानवे सौ चौबीस मेल्स के लिए है और फीमेल्स की अलग से रहती है बारह सौ तीस। और कुल मिला के अगर आप देखो, कुल मिला के जो ये वैकेंसीज आउट हुई हैं वो हुई हैं पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर। पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर जो है ये बहुत बड़ा नंबर है, ये देखिए पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर। इंडिविजुअल आप खुद देख सकते हो कहाँ कहाँ पर कितनी वैकेंसीज आउट हुई है। अब आगे चलते हैं, एक बड़ा सवाल रहता है कि सर कौन कौन इसके लिए एलिजिबल है और एग्जाम जो है वो कैसा रहने वाला है। तो एलिजिबिलिटी की अगर हम बात करें, candidate must be a citizen of India. एक तो आप इंडिया के सिटीजन होने चाहिए। एज लिमिट की बात करें तो अठारह से तेईस साल सिर्फ। आप क्लास टेंथ का एग्जाम अगर क्लियर कर चुके हो तो आप इसके लिए एलिजिबल हो, प्रोवाइडेड आपकी जो उम्र है, एज है, वो अठारह और तेईस साल के बीच में हो। आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो दो आठ उन्नीस सौ अठानवे अगर आप देखो तो इससे पहले नहीं होनी चाहिए और एक आठ दो हज़ार तीन के बाद नहीं होनी चाहिए। और आप देख लो आपका डेट ऑफ बर्थ इनके बीच में अगर लाई करता है तो आप एलिजिबल हो, और अगर इन डेट्स पे भी लाई करता है तब भी आप एलिजिबल हो। हाँ, कैटेगरी वाइज इसमें रिलैक्सेशन मिलती है। एस सी एस टी को अगर देखो पाँच साल की रिलैक्सेशन है, ओ बी सी को अगर आप देखोगे तो तीन साल की रिलैक्सेशन है, एक्स सर्विस मैन अगर पहले ही काम किया कहीं पे उसको भी तीन साल की रिलैक्सेशन है।
Children and dependent of victims killed in 1914 riots और कम्युनल राइट्स ऑफ 2002 इन गुजरात, तो उसमें पाँच साल की रिलैक्सेशन है। और ओबीसी जो गुजरात की कैटेगरी के अंडर आता है या कम्युनल राइट्स में जो परेशान हुए थे या मारे गए थे, तो उनमें भी आठ साल की रिलैक्सेशन मिल चुकी है। और आगे गुजरात में दोबारा दस साल की रिलैक्सेशन है। गुजरात में काफ़ी रिलैक्सेशन दी है, मोदी जी वहीं से बिलोंग करते हैं, या क्या पता इसका रीज़न क्या है। आगे चलते हैं तो स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन पे आता हूँ, वो वाला अगर पेज मिल जाए तो बेहतर रहेगा। दोस्तों फॉर्म कितने का है? Fee payable rupees hundred, hundred rupee का फॉर्म होगा। बट अगर आप वुमेन कैंडिडेट है या वो कैंडिडेट जो एस सी, एस टी या ई एस एम के साथ बिलोंग करते हैं, उनको एक रुपया भी नहीं देना, उनके लिए ये पेमेंट बिल्कुल निल है। They are exempted from the payment of fee. Clear? Examination centres और सेंटर कोड जो है वो भी बताए गए हैं, कहाँ कहाँ पे आपका एग्जाम होना है, कोड्स भी दिए गए हैं उसके। तो अगर हम बात करें जम्मू की, तो नॉर्थ वेस्टर्न सब रीजन के अंडर आता है, एन डब्ल्यू आर के अंडर जम्मू। तो ये देखो जम्मू का आ गया, जम्मू में भी एग्जाम जो है वो कंडक्ट करवाया जाएगा। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन जिसका आप बेसब्री से इंतजार कर रहे हो, तो मैं उसके बारे में बात कर लेता हूँ। ये एग्जाम कहीं ना कहीं बैंकिंग लेवल एग्जाम की तरह ही है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन है। आपको कुल मिला के 90 मिनट्स मिलेंगे। 90 मिनट्स का मतलब हो गया डेढ़ घंटा, 60 मिनट का एक घंटा है तो 30 मिनट और हो गए, डेढ़ घंटा। 25 सवाल इसमें रहते हैं जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के, नॉर्मल रीजनिंग होती है 25 सवाल 25 नंबर की। General knowledge and general awareness, current affairs होते हैं, जीएस होता है इसमें, ये भी 25 सवाल 25 नंबर के। इसमें हिस्ट्री होती है, ज्योग्राफी होती है, इकॉनमी होती है, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स जो है ये भी 25 सवाल 25 नंबर के। और इंग्लिश या Hindi, you can opt any one of these two subjects. If you are comfortable in English then you can simply opt for English, और अगर आपको हिंदी आती है तो you can simply opt for Hindi. तो 25 सवाल जो है हिंदी के होंगे या इंग्लिश के, उनमें भी 25 नंबर है। कुछ स्टेट्स, कुछ यूटीज़ ऐसी हैं जहाँ पे हिंदी एक प्रोमिनेंट लैंग्वेज है, जैसे उत्तर प्रदेश हो गई, बिहार हो गई, तो उनके लिए ये हिंदी वहाँ पे रखी जाती है, स्टूडेंट्स वहाँ पर हिंदी लेते हैं। तो आपको ये भी मालूम पड़ गया एग्जाम का पैटर्न क्या रहने वाला है। सिलेबस की अगर आप बोलो तो इन्होंने सिलेबस भी आपको दे दिया है। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग की बात करोगे तो रीजनिंग में कौन कौन से सवाल आ जाते हैं। देखो कोडिंग डिकोडिंग हमेशा पूछा जाता है, वो नॉन वर्बल सीरीज होती है, नंबर सीरीज होती है, फिर इसमें फिगर्स वाले काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं, आ, और रिलेशनशिप, ब्लड रिलेशनशिप आता है इसमें। मतलब रीजनिंग नॉर्मल जो होती है वो सभी आनी चाहिए आपको, सभी JKSSB जो पूछती है वैसी भी है। General knowledge and general awareness, इसमें आपको जो सवाल पूछे जाएंगे, देखो history, culture, geography, economy, science, नहीं ये साइंस नहीं है, सीन है, general polity, Indian constitution, scientific research, इन पे रहते हैं। एलिमेंट्री मैथ्स की अगर बात करो तो ये मैथ्स बहुत आसान होता है, बहुत मज़ा आएगा अगर मैं इसे पढ़ाऊंगा तो। ऑलरेडी इसके रिगार्डिंग मैं वीडियोस जो है वो अपलोड कर ही रहा हूँ। तो time and work, time and distance, ratio and time, then उसके बाद अगर आप देखो discount, profit loss, average interest, numbers, number systems, तो बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत आसान है मैथ्स का सिलेबस। इंग्लिश या हिंदी की अगर आप बात करोगे तो वो तो नॉर्मल लैंग्वेज है, वो आनी चाहिए, बेसिक आपको अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए।
और इसके अलावा यहाँ पर एक physical endurance test, sorry efficiency test या फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट भी होता है। तो ये टेस्ट जो है पाँच किलोमीटर की रेस होगी चौबीस मिनट में मेल्स के लिए और इन कैंडिडेट्स के लिए जो कि लद्दाख से बिलोंग नहीं करते। फीमेल्स के लिए 1.6 किलोमीटर होगा साढ़े आठ मिनट में। हालांकि जेकेपी सब इंस्पेक्टर की अगर बात की जाए, वहाँ फीमेल्स के लिए, मेल्स के लिए 1.6 किलोमीटर नहीं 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 वहाँ पे आ, मेल्स के लिए 1.6 किलोमीटर नहीं है, 1600 मीटर, हाँ ठीक है, 1600 मीटर 1.6 किलोमीटर ही है। तो वो साढ़े छः मिनट में, यहाँ साढ़े आठ मिनट के लिए, बिकॉज ये फीमेल्स हैं। तो आपको ये भी पता चल गया फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट जो है या स्टैंडर्ड टेस्ट। हाइट आपकी मेल की 170 सेंटीमीटर्स होनी चाहिए, फीमेल की 157 सेंटीमीटर, इससे ऊपर होगी तो बढ़िया ही है। और इसमें एग्जाम्पशन भी दी गई है, तो वो भी आप देख सकते हो। ये पूरी नोटिफिकेशन थी। अब आगे इस नोटिफिकेशन में कुछ खास है नहीं, मेन जो था वो मैंने आपको बता दिया। फॉर्म फिलिंग जो है वो कल से शुरू हो रहे हैं, इवन आज से शुरू हो चुकी है। You can fill the form. और through out the India students जो है इसके लिए वर्क करते हैं, पढ़ते हैं। मैंने बहुत बार देखा है कि जो आ, ये कंडी इलाके के जो स्टूडेंट्स होते हैं, मींस कि गांव के जो स्टूडेंट्स होते हैं ना, आ, या बैकवर्ड एरिया के जो स्टूडेंट्स होते हैं, वो ज़्यादा इसके लिए तैयारी करते हैं। जैसे जम्मू की मैं बात करूँ, आर एस पुरा, बिश्ना, चट्ठा, यहाँ के जो लड़के हैं ये बहुत काम करते हैं, वर्क करते हैं कांस्टेबल बनने के लिए S S C G D के अंडर। और भी राजौरी, भद्रवाह, ये जो एरियाज़ है, इनकी जो कंडी इलाके हैं, यहाँ पर भी बच्चे काफ़ी तैयारी करते हैं। तो अगर आप तैयारी करना चाहते हो ज़रूर कमेंट सेक्शन में आप टाइप कर लीजिएगा। और मैंने आपको बता दिया है जेकेपी सब इंस्पेक्टर का wings ek udaan पे कोर्स चल रहा है और जूनियर असिस्टेंट का भी बड़े अच्छे से कोर्स चल रहा है। You can simply join those courses और अदर कोर्सेज के लिए आप धुरीना एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों मिलते हैं अगले लेक्चर में। Till then take care and good bye.